दस अप्रैल की कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आज हम कवर करने वाले हैं कि आज आज के newspaper में currentaffairs में क्या क्या चीज़ें आई हैं, जो ये लेट्स देखते हैं भाई क्या क्या चीज़ें हैं जो आज करंट में हम देखेंगे कि कौन सी चीज़ें जो चल रही हैं। सो, पहली चीज़ है भाई जो बड़े बड़े अक्षरों में लिखी हुई है, जेल में ही रहेंगे केजरीवाल। तो भाई जब इनकी तीसरी याचिका जब इन्होंने दायर की थी, जब हाई कोर्ट में तीसरी अपील जो इन्होंने की थी कि भाई इनको रिहा की जाए, तो उसके ऊपर भी ये चीज़ जो है कोर्ट के द्वारा कही गई है कि इनको रिहा जो है वो नहीं किया जाएगा। इन्होंने ईडी के ऊपर भी गलत जो है आरोप लगाए थे इनके द्वारा, आपकी कुछ लोगों के द्वारा जो गलत आरोप जो है ईडी के ऊपर भी लगाए गए थे कि जो ईडी है वो गलत बोल रही है और उन्होंने जो है कोई भी चीज़ साबित नहीं कर पाई है। तो हाई कोर्ट के द्वारा ये कहा गया था कि जो ईडी है वो गलत इल्ज़ाम नहीं लगा दी और उन्होंने इन सब चीज़ों को साबित भी किया है। तो सीएम को भी विशेष छूट नहीं मिल सकती। इसमें यह कहा जा रहा है कि इक्वालिटी को बताया जा रहा है कि जो सीएम है कोई स्पेशल नहीं है, उनको कोई इस तरीके की छूट नहीं मिल सकती। लोगों के लिए सभी व्यक्ति जो समान हैं। और ये कही जा रही है कि जांच किसी व्यक्ति के लिए सुविधा के अनुसार नहीं चल सकती। कि सही बात है कि जो जांच है वो किसी व्यक्ति के सुविधा के अनुसार नहीं चल सकती, जैसा आम व्यक्ति के लिए जांच हो जाती है ऐसा ही सीएम के लिए भी जो जांच है वो होगी। और ये सब ये कहा जा रहा है कि एजेंसी जांच के दौरान किसी के घर जा सकती है। और हाई कोर्ट ने कहा है कि हम ट्रायल कोर्ट के दखल में दखल नहीं कर सकते। जो ट्रायल कोर्ट है वो अपना काम जो है वो खुद करेगा, उसका अपना काम है, उसको अपने काम को कर देना चाहिए और उसके बीच में कोई भी दखल नहीं करेगा। और पूछताछ के मामले में कि और दिल्ली हाईकोर्ट ने ये कहा कि अदालत कानून के हिसाब से काम करती है, ना किसी राजनीतिक प्रभाव से। तभी तो जुडिशरी न्यायालय जो होता है उसको एक इंडिपेंडेंस कहा जाता है। और इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि न्यायालय, तभी तो जो लोग हैं वो नॉर्मली वही रहते हैं कि भाई इंडिपेंडेंस हैं, वो किसी भी कोर्ट में जाके अपील कर सकते हैं। किसी व्यक्ति के किसी भी भाई कोई अच्छी सीट पर बैठा है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है, किसी तरीके से गलत कर दिया तो भाई वो इस तरीके से वो एक अच्छा फील करते हैं कि भाई इंडि किसी भी कोर्ट में अगर वो जाएगा तो उसकी अपील जो है वो सुनी जाएगी, भाई वो क्या कह रहा है। तो हमारा जो न्यायालय है वो एक इंडिपेंडेंट, वो किसी के किसी के दबाव में काम नहीं करता, सबूतों के ऊपर, कानूनों के ऊपर जो है वो उसका असर करता है, वो उसके हिसाब से काम करता है, जिससे कि जो व्यक्ति है वो एक अच्छे रह सकते हैं। एक राइट है, उसके राइट, एक राइट टू इक्वालिटी कि भाई उसकी भी बातों को जो है वो कोर्ट में सुना जा रहा है। तो ये चीज़, तो इक्वालिटी जो हमें बताई जा रही है। और जो है न्यायालय जिसको जुडिशरी कहा जा रहा है, जुडिशरी एक इंडिपेंडेंस है, वो किसी के दबाव में काम नहीं करती, ना किसी राजनीति के पॉलिटिकल पार्टी के समर्थन में काम करती है, वो एक कानूनों के ऊपर और कानूनों के साथ ही वो काम करती है। इसमें देखिए जाएगा सोना और शेयर बाजार तो कैसे रिलेटेड है, और सोना के सोने मतलब क्या जो रेट है वही इतने दिन इतने ज़्यादा रेट जो है वो सोने के क्यों बढ़ रहा है, गोल्ड के इतने ज़्यादा प्राइजेस क्यों हाई हो रहे हैं। अब ज़्यादातर लोग जो निवेश करने की बात की जाए तो ज़्यादातर लोग सोने में जाकर निवेश करते हैं कि भाई गोल्ड जो है वो खरीद खरीद कर रख लो। क्यों? क्योंकि गोल्ड के प्राइस घटते तो है नहीं, बढ़ते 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 ही रहते हैं, ठीक है। तो पीढ़ी दर पीढ़ी जो लोग हैं वो गोल्ड को पहले भी रखते थे और आज के टाइम पे भी जो गोल्ड है वो रिजर्व रखा जाता है। लेकिन पहले के टाइम पे इतने ज़्यादा ज़्यादा गोल्ड, क्योंकि इतनी ज़्यादा जब लोगों के बीच में जो सप्लाई आप देखोगे गोल्ड की, एक जिसको कहा जाता है भारत में एक सोने की जो सोने की चिड़िया कहा जाता है, क्योंकि उस टाइम पे अगर पहले के टाइम पे देखा जाए तो भारत में जो गोल्ड था वो अच्छा खासा गोल्ड था, ठीक है। लेकिन आज के टाइम पे जो गोल्ड है वो इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा अमाउंट में गोल्ड है नहीं, और ये एक बहुत ही कम अमाउंट में जो गोल्ड है और डिमांड ज़्यादा बढ़ने पर जो गोल्ड है वो बाहर देशों से इम्पोर्ट किया जाता है। तो ज़्यादातर लोग जब इस तरह की ये किसी भी लड़ाइयों की कंडीशन जब चल जाती है तो ज़्यादातर लोग गोल्ड में निवेश करने की बात करते हैं और जो है सोने का सुरक्षा और सोने को ही एक सुरक्षित बीमा के तौर पर कहा जाता है। और पहले के टाइम से और अब के टाइम पे देखा जाए तो लोग गोल्ड को पहले भी बहुत ज़्यादा खरीदते थे और आज भी गोल्ड जो है वो काफ़ी अच्छा जो है खरीद लोगों के द्वारा खरीदा जाता है। लेकिन जिनकी कंडीशन अच्छी नहीं होती और मतलब और कंडीशन क्या अच्छी, गोल्ड के प्राइस इतने बढ़ रहे हैं कि ज़्यादातर लोग गोल्ड नहीं खरीद पा रहे हैं। तो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट में दुनिया का सबसे बड़ा, दुनिया को बड़ी, दुनिया का सबसे बड़ा सोने का भंडार भारतीय परिवारों के पास है। ये कहा जाता है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट के द्वारा ये कहा जाता है कि जो भारत के जो लोग हैं, भारत के जो परिवार अपने पास बहुत ज़्यादा गोल्ड जो रिजर्व रखते हैं। भाई देखा होगा थोड़े बहुत पैसे इकट्ठे हुए, ये गोल्ड की चीज़ लेकर आओ, भाई ये गोल्ड की चीज़ है, तो उसको एक रिजर्व रखा रखा जाता है। इसको एक टाइम पर यूज़ होने वाली चीज़ जो कही जाती है। भाई कभी पैसे की कोई कंडीशन जब आ जाती है, भाई पैसा ज़रूरी है, कभी पैसा चाहिए होता है, तो गोल्ड को बेच कर या गोल्ड को गिरवी रखकर वो अमाउंट मिल जाता है ईजिली। और ये ईजिली लिक्विड लिक्विडेबल भी कह सकते हैं इसको, क्योंकि इसको ईजिली कैश में कन्वर्ट जो है गोल्ड को किया जा सकता है। जब कोई व्यक्ति उसको किसी तरह के पैसे की ज़रूरत है तो वो गोल्ड को या तो लोन पे रखे या फिर किसी तरीके से वो पैसे ले सकता है। काफ़ी रिसर्च से पता चलता है कि जो भारतीय परिवार है उनके पास 12 से तेरह हज़ार टन सोना, और वही 2023 में जो गोल्ड है, वो जो सोना जो परिवार वालों के पास रखा था वो 25 मिलियन किलोग्राम या लगभग 24 से पच्चीस हज़ार टन से ज़्यादा हो गया। और सोने की इस मात्रा से भारत की 40 परसेंट जो जीडीपी जो है वो कवर करता है। और इस टाइम पे देखा जाए तो भारत में सोना और चांदी के जो रिकॉर्ड, जो प्राइजेज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। लंदन बुलियन मार्केट से दुनिया भर में गोल्ड के जो दाम है वो तय होते हैं और यह दुनिया में प्रीमियर प्लेटफॉर्म है। लंदन के इस बुलियन मार्केट से दुनिया में सोने का खनन करने वाले बड़े कारोबारी और उद्योगपति जुड़े हुए होते हैं कि भाई एक जो ये तय करता है। इसका असर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोने की कीमतों पर दिखा रहा है और वही डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत में गिरावट जो है वो आ रही है। डॉलर के प्राइस बढ़ रही है और जो रुपए की जो वैल्यू है वो क्या हो रही है, डॉलर के कंपैरिजन में घटती है और इसका असर भी सोने के भाव पर पड़ रहा है, ठीक है। और इसके जो जो हमने देखा था, जो अभी पिछली वीडियोस में बनाते हो, जो एफ ई डी के बारे में सुना था, तो इसमें क्या होगा, जब इंटरेस्ट रेट बढ़ जाते हैं भाई तो क्या हो जाता है, गोल्ड के जो रिजर्व है वो घटने शुरू हो जाते हैं। लेकिन जब इंटरेस्ट रेट घट जाते हैं तो गोल्ड का जो प्राइसेस है वो बढ़ने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि लोग इन्वेस्ट करने की जगह ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड को एज अ रिजर्व रखते हैं और गोल्ड को ज़्यादातर खरीदते हैं। इसके अलावा जो अमेरिकी फेडरल बैंक, जिसको अभी हम बता रहे हैं अमेरिकी फेडरल बैंक रिजर्व के अध्यक्ष जो रोम पावेल के बयान के अमेरिका में ब्याज दरों में कटौती कमी भी शुरू हो गई है।
एक आ जा रहा है, रूस चीन के सेंट्रल बैंकों की खरीदारी इस समय सबसे ज़्यादा है, लेकिन आम आदमी को गणित समझ में नहीं आ रही। ये कहा जा रहा है कि जो वही गोल्ड के प्राइस, जब देखो जब कभी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर जब देशों में कुछ इस तरीके की झड़प हो जाती है, देशों के बीच में किसी तरीके का मतभेद हो जाता है, लड़ाइयों की कुछ इस तरीके से समस्या हो जाती है, उत्पन्न देशों के बीच में लड़ाइयाँ चल रही होती है, तो उस टाइम पे जो देश है वो ज़्यादातर रिजर्व रखने की कोशिश करते हैं एज अ गोल्ड। गोल्ड को ज़्यादातर क्यों फॉरेन करेंसीज को रिजर्व इसलिए नहीं रखते हैं क्योंकि वो अनस्टेबल होती है, चेंजेस होते रहते हैं उसमें। लेकिन गोल्ड एक ऐसा स्टेबल रिसोर्सेज है जिसमें उछा जो थोड़ा बहुत प्राइस में थोड़ा बहुत ही चेंज आता है, लेकिन वो सारे देश में एवरी जो हर पूरे देश में मान्यता गोल्ड की बराबर सी ही रहती है। तो इस वजह से जो देश है वो गोल्ड को एज अ रिजर्व रखना शुरू करते हैं। तो उस टाइम पे गोल्ड की जो डिमांड है वो ज़्यादा बढ़ जाती है और इकोनॉमी के हिसाब से जब हमने पढ़ा था when the price demand increase the price, जो डिमांड है जो प्राइसेस इंक्रीज हो जाएंगे। जब क्योंकि डिमांड जब इंक्रीज होगी तो उस हिसाब से सप्लाई ना बढ़ने की वजह से जो, क्योंकि डिमांड तो इंक्रीज हो रही है लेकिन जो सप्लाई इतनी इंक्रीज ना होने की वजह से उनके प्राइस क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। तो ये चीज़ हम देखते हैं इसमें। गोल्ड में ज़्यादातर लोग इन्वेस्ट करते हैं तो कि उनको वो अपना जो रिजर्व रखना उनको एक सुरक्षित मानते हैं। ये आम वैसे कहा जा रहा है कि इसराइल और जो हमास के बीच में युद्ध के बाद कहा जा रहा है कि इनके कीमतों में थोड़ी बहुत गिरावट जो है वो आ सकती है। सोने की कीमत बढ़ने के फ़ायदे लाखों लोगों को मिले हैं, लेकिन जिनके पास पहले से सोना उनको तो जो सोना जो उनके पास था उनका रेट जो है और भी ज़्यादा दुगना हो गया। वही sovereign gold bond and gold E I F सोने के सिक्के या गहने खरीदने वालों को भी इसकी बढ़ती कीमत का फ़ायदा हुआ है। लेकिन काफ़ी सारे लोगों को ये इस चीज़ का नुकसान है कि भाई इतने ज़्यादा पैसे बढ़ने की वजह से वो काफ़ी लोग जो है वो खरीदना चाह रहे थे, वो अब गोल्ड को नहीं खरीद पा रहे हैं घर की तिजोरियों में। और ये भी है कि जो घरों की तिजोरियों में जो गोल्ड रखा है वो कोई तो इन्वेस्ट कोई होता नहीं, कोई उसकी वैल्यू तो वैसे तो कोई इन्वेस्टमेंट होता नहीं ना कि जैसे कि इन्वेस्ट कहीं पे किया जा रहा है, तो वो एक घर में जो है तो वो अंदर में ही एक डेड इन्वेस्टमेंट की तरह ही रहता है। इसे जो इस तरीके का जो रिजर्व है वो बाजार में संकट भी पैदा कर सकता है, क्योंकि अर्थव्यवस्था के विकास के लिए निवेश जो है इन्वेस्टमेंट क्या होता है, ज़रूरी होता है ना। रेट बढ़ने के बाद भी भारतीय कहाँ हैं भाई, भारतीय सब तो सोना खरीद रहे हैं क्योंकि सामाजिक और सांस्कृतिक कारण में देखो भाई इसके पास इतना गोल्ड है, इसके पास इतना गोल्ड है भाई ये तो बहुत अमीर है, ये सब चीज़ें। चल वीवीपैट के ऊपर भी कुछ न्यूज़ आ रही है तो हम देखते हैं वीवीपैट क्या होता है। क्या वीवीपैट होता है जब आप ईवीएम के थ्रू, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के थ्रू जब आप वोट कर देते हैं किसी को भी, आप जब वोट देते हैं तो एक वीवीपैट के थ्रू एक जो मशीन के साइड से एक एक स्लिप निकलती है, जिस स्लिप में आप ये देख सकते हैं कि आपने जिस भी स्टैम्प मतलब जिसको वोट दिया है, आपका जो वोट है वो सही पर्सन को गया है या नहीं गया है, ठीक है। तो जिससे आप अपनी चीज़ों की जांच कर सकते हैं कि भाई जिसको आपने वोट दिया था वो नहीं दिया था, सही जगह पर गया या नहीं गया।
तो ईवीएम से जुड़ी याचिकाएँ सुनवाई की, जब किसी भी तरीके के, जब लोगों के बीच में मतभेद हो जाता है कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है सही काम नहीं किया, इसने गलत किया, तो इस वीवीपैट के ज़रिए, इन स्लिपों के ज़रिए ये चीज़ें सही कही जा, सही करी जाती हैं कि जो वोट का जो परिणाम है वो ठीक आया है या नहीं आया है। तो इस वजह से ये वीवीपैट जो है वो इम्पोर्टेंट है। अभी हाल ही में ही एक न्यूज़ आई थी जिसमें चीन ने अरुणाचल के कुछ जगह स्थानों के जो तीस तीस स्थानों के जो हैं वो नाम बदले थे। तो लेकिन इस चीज़ पे भारत ने क्या कहा कि भाई नाम बदलने से जो है वो कुछ नहीं होता, ऐसे तो हम भी नाम बदलते तो कि वो हिस्सा हमारा थोड़ी हो जाएगा। तो ये बात सही कही है कि नाम बदलने से कुछ नहीं होता, तुम अपने अपने मैप में अपने मतलब लोगों में ये बत, बता रहे हो कि भाई ये हमारा हिस्सा है और इसका नाम बदल दिया तो ये हमारा हिस्सा बन गया, तो इन नाम बदलने से कुछ नहीं होता। भारत भी अगर चीन के कुछ हिस्सों का नाम बदलते ज़रूरी नहीं कि वो हिस्से भारत के ही बन जाएंगे, ठीक है। तो इन्होंने ये कहा है कि भाई जो चीन है वो अपनी हरकतों से अभी बाज नहीं आ रहा है और ये अब जो चीन की इस तरीके की हरकतें दोनों के बीच में संबंध जो है वो चीन और भारत के बीच के जो संबंध है उनको ख़राब भी जो है वो कर रही है और इनके शांतिपूर्वक संबंध को ये असर जो है वो कर रही है, यही बात है। 10 अप्रैल के इतिहास के बारे में जानते हैं कि 10 अप्रैल को क्या हुआ था। 10 अप्रैल को महात्मा गांधी ने की थी चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत। और भी क्या क्या चीज़ें जो थी 10 अप्रैल को हुई थी। तो 10 अप्रैल में 1847 में पुलित्जर पुरस्कारों के प्रेरणा अमेरिका पत्रकार एवं प्रकाशक जोसेफ पुलित्जर का जन्म जन्म हुआ। और 1875 में मेन में स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। तो 10 अप्रैल 1875 में दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। और 1868 में इथोपिया में ब्रिटिश और भारतीय सेना ने ट्रवाइंडर और द्वितीय की सेना को हराया और इस युद्ध में 700 इथोपियन मारे गए थे और जबकि जिस सिर्फ ब्रिटिश भारतीय सैनिक शहीद हुए थे। और 1912 में आज ही के दिन टाइटैनिक जहाज अपनी पहली और अंतिम यात्रा के लिए रवाना हुआ था। और 10 अप्रैल 1917 को चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत हुई थी। और 1916 में पहले गोल्फ टूर्नामेंट का प्रोफेशनल तरीके से आयोजन हुआ था। 1930 में पहली बार सिंथेटिक रबड़ का उत्पादन हुआ था। 1973 में पाकिस्तान ने संविधान में संशोधन कर जुल्फिकार अली भुट्टो को राष्ट्रपति के स्थान पर प्रधानमंत्री बनाया था। और 1988 में पाकिस्तान के रावलपिंडी और इस्लामाबाद के बीच घनी आबादी वाले एक इलाके में सेना के शस्त्र भंडार में आग लगने से जान माल का भारी नुकसान हुआ और कम से कम 90 लोगों की मौत हुई थी, 1000 से ज़्यादा घायल थे। एनीमिया की कंडीशन को बताया जा रहा है कि खून की कमी से हर साल पच्चीस हज़ार गर्भवती की हो जाती है मौत, जो काफ़ी वो महिलाओं में और ज़्यादातर गर्भवती महिलाओं में खून की कमी की चीज़ों को बताया जा रहा है कि एनीमिया की वजह से और काफ़ी वो महिलाओं की जो है वो मृत्यु हो जाती है। और हालांकि विश्व स्तर पर एनीमिया एक सार्वजनिक स्वास्थ्य जो है वो समस्या है और स्पेशली ज़्यादातर देशों में बहुत ज़्यादा महिलाओं में देखी जाती है और भारत में 15 से 49 वर्ष 29 परसेंट आयु वर्ग की आधा अरब से अधिक महिलाएँ एनीमिया से पीड़ित हैं। और 2000 से अब तक प्रजनन आयु 1549 वर्ष की महिलाओं में लगभग 30 परसेंट महिलाओं में एनीमिया का वैश्विक प्रसार स्थित रहा है। और वही अगर गर्भवती महिलाओं में देखा जाए तो 41 परसेंट से घटकर गर्भवती में थोड़ा सा घटा है, 41 परसेंट से घटकर 36.5 परसेंट जो है वो हो गया। और ये उसमें खून की कमी जो कमी है वो देखी जाती है महिलाओं में। और ये चीज़ कही जाती है कि किसी व्यक्ति में एनीमिया की पहचान करने के लिए हीमोग्लोबिन वैश्विक स्तर पर आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला संकेत है कि हीमोग्लोबिन के ज़रिए वो व्यक्ति में एनीमिया की जो है वो जांच की जाती है। ये कहा जाता है कि अगर गर्भ गर्भावस्था में 10 ग्राम डी एल से कम हीमोग्लोबिन को एनीमिया की श्रेणी में रखा जाता है और गर्भावस्था के दौरान एनीमिया होता है और ज़्यादातर एनीमिया की वजह से महिलाओं की मृत्यु हो जाती है। तो यह एक गंभीर समस्या जो है मानी चाहिए और मानी जा रही है और इसकी तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है कि एनीमिया की तरफ जो है ध्यान दिया जाना चाहिए कि महिलाओं में इस तरीके की खून की कमी इतनी वजह से क्यों हो रही है, उनके ऊपर भी ध्यान दिया जाना चाहिए। नागरिक संघीय ढांचा व न्याय, इसमें हम देखेंगे कि जो भारत जो राज्य हैं उसमें किस तरीके से संघीय ढांचा जो है वो कैसे तैयार किया गया था, केंद्र और राज्य किस प्रकार से काम करते हैं और किस तरीके से इन दोनों का संबंध है। तो भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार नागरिकों के मौलिक अधिकार से प्रकार से है और जो राज्य और जो राज्य और केंद्र है दोनों किस प्रकार से जो है वो कार्य करती है। और इस तरीके से सिचुएशन कैसे आई थी कि स्टार्टिंग से ही इस तरीके से चीज़ें थी, तो ये देखा जाता है। इसमें भारत के राज्यों के संघ में रूप में पहली बार मान्यता आज़ादी की लड़ाई के दौरान 1928 में पंडित जवा पंडित मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व में गठित संविधान समिति ने दी थी और घोषित किया था कि भारत विभिन्न क्षेत्रों व अंचलों की समन्वित संस्कृति का संघीय देश है, ये कहा जा रहा था। लेकिन 1990 में जो भारत सरकार अधिनियम में भारत को विभिन्न पृथक पृथक भौगोलिक धर्म क्षेत्रों में धर्मों और संस्कृतियों का जमघट कहा गया था कि जो भारत है उसमें काफ़ी तरह के भिन्न भिन्न जो है वो लोग रहते हैं। 1990 में ये सब चीज़ें कही गई थी। लेकिन इस समिति में जो एक समिति जो है वो बनाई गई थी नेताजी सुभाष चंद्र बोस और पंडित जवाहरलाल नेहरू के अलावा मौलाना अब्दुल कलाम आज के आज़ाद के समय कई अन्य मुस्लिम जो नेता थे उसमें शामिल थे, मगर मुस्लिम लीग ने बाद में सब चीज़ें कही थी, बहिष्कार किया था और अलग एक देश की जो पाकिस्तान की जो है डिमांड उन्होंने उठानी शुरू कर दी। समिति ने अपनी रिपोर्ट में आज़ाद भारत में संसदीय प्रणाली अपनाते हुए प्रत्येक वयस्क मतदाता को बिना किसी प्रकार के मतभेद के एक वोट का अधिकार देने और राज्य व केंद्र के चुनाव कराए जाने की सिफारिश की थी तथा केंद्र व राज्य के अधिकारों की सर्वे जाँच की थी कि भाई उनकी सूची जो है वो तैयार की थी। समिति की रिपोर्ट के बाद जो इस रिपोर्ट के बाद जो अंग्रेजों ने 1935 का एक नया भारत सरकार अधिनियम बनाया, इसके तहत जो राज्य की जो असेंबली के पहले चुनाव चुनिंदा लोगों को मिले, जिसमें कुछ ही लोग थे, जैसे ज़मींदार जिनके पास काफ़ी अच्छे पैसे थे, जो नॉलेजेबल थे, तो उसमें बहुत ही कम जो है वो उस टाइम पे लोग आते थे और काफ़ी कम लोगों के पास वोट देने का अधिकार था, जिसमें कुछ ही पर, कुछ ही लोग थे, जिसमें ये कहा जा रहा है भारत की 10 से 11 प्रतिशत आबादी से भी ज़्यादा नहीं होगी। तो ये चीज़ें इसमें कही जाती है। फिर अंग्रेजों ने मुसलमान व सिखों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल तैयार किए थे। तो इन्होंने 1935 की जगह पर 1990 के कानून के तहत जो है वो इलेक्शन जो है वो हुए थे, क्योंकि इसकी वजह ये थी कि 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम समूचे भारत को एक संघ ढांचे का देश मानता है और इसमें बांट बांटने की बात नहीं की गई। लेकिन 1990 का जो कानून है वो इसमें काफ़ी लोगों को भिन्न जाति धर्मों व समुदायों में जो बांटा गया है और उसके टुकड़े किए गए थे। तो हमारा संविधान निर्माता पुरखे जो संसदीय प्रणाली हमें सौंप कर गए हैं, उसमें राज्य सरकारों को केंद्र सरकार द्वारा घोषित योजनाएँ व नीतियों को जमीन पर उतारने का जरिया है। तो हमारी जो संविधान है वो क्या कहता है, जो केंद्र और राज्य एक साथ होकर कार्य करते हैं और केंद्र और राज्य की अलग अलग जो है वो सूचियाँ बनाई गई है ताकि ये कोई ये ना कहे कि केंद्र अलग से जो है वो काम कर रही है। नहीं, केंद्र की अलग सूचियाँ बनाई गई है जिसमें कुछ राष्ट्र के कुछ हिस्से, राष्ट्र की से जुड़ी कुछ इस तरीके के टॉपिक्स आते हैं, लेकिन राज्य की कुछ, राज्य की सूची में कुछ राज्य के इंपॉर्टेंट हिस्से आते हैं, ठीक है। तो केंद्र जो है वो, जो राज्य है वो पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट नहीं है। जो राज्य है वो केंद्र के बनाए हुए नियमों और उनका पालन करती है, जिससे कि इन दोनों के बीच में यूनिटी जो है, संघ जो है वो कायम है, जिससे इनके बीच में विभाजन नहीं होता और अच्छे से जो कार्य प्रणाली है वो अच्छे से कार्य जो है वो कर रही है। राज्य में राज्यपालों को के पद को भी आज़ाद भारत में इसलिए बहाल किया गया जिससे केंद्र व राज्य के बीच सर्वदा तारतम्य बना रहे और प्रदेशों की चुनी हुई सरकारें हमेशा संविधान के दायरे में ही करती रहे। तो राज्यपाल इन सब के कार्यों पर, राज्य के कार्यों पर निगरानी रखता है और उनके कार्यों की निगरानी रखकर वो अगर किस इस तरीके से कार्य जो हो रहा है जो कि संविधान के हिसाब से नहीं है तो वो केंद्र को इस तरीके से सूचित करता है ताकि जो राज्य है वो संविधान के हिसाब से जो है वो कार्य करते रहे। लेकिन इसमें कुछ अभी बीच में कुछ तरीके से चीज़ें आई थी जिसमें राज्यपाल हैं कुछ अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं और वो मतलब काफ़ी अलग गलत तरीके से काम कर रहे हैं, जिससे कि इनके केंद्र और राज्य के बीच में थोड़ी सी झड़प आई थी। लेकिन केंद्र का यही है कि वो राज्यों को समझाए और उनके प्रति जो है काम होना चाहिए और जो केंद्र है वो भाई जो क्योंकि कुछ इस तरीके से हुई है बीच में जो उनके बीच में जो पैसे की जो बात थी, धनराशि को लेकर भी इनके बीच में कुछ ना कुछ मतभेद जो है चलते रहते केंद्र के ऊपर कि भाई केंद्र जो है वो उनके हाथ में सब कुछ चीज़ें हैं, नहीं। जो केंद्र है वो एक यूनिटी की तरह काम करता है। जो केंद्र है वो एक मानो एक बड़े भाई की तरह भाई काम करता है राज्य के लिए। केंद्र जो, केंद्र के हिसाब से केंद्र की कुछ नीतियाँ बनाई जिसके ऊपर राज्य जो है वो काम करता है और कि जिससे कि इनके बीच में क्या है एक यूनिटी जो है वो बनी रहे। लेकिन केंद्र पूरी तरीके से तानाशाही भाई नहीं करता कि सारी चीज़ें केंद्र को अपने हिसाब से करनी होगी।
राज्य भी अपने तरीके से काम करता है, लेकिन केंद्र की बात को माना जाता है क्योंकि राज्य है, अगर केंद्र की बातें सुनेंगे तो राज्यों में, सभी राज्यों में एक यूनिटी और केंद्र और राज्य के बीच में यूनिटी बनी रहेगी, जिससे कि इनके बीच में विवाद नहीं होगा और भारत में जो इक्वालिटी और यूनिटी जो है वो बनी रहेगी और कोई भी इनके बीच में मतभेद नहीं होगा। इस वजह से केंद्र और राज्य का जो संघ है वो ज़रूरी है और इसके संघ के पीछे भी काफ़ी जो है वो बहुत से नेताओं की जो भी कड़ी मेहनत रही है कि देशों, राज्यों और केंद्र के बीच में संघ जो है वो बना रहना चाहिए। केंद्र को हम बहुत ज़्यादा राज्यों से ताकतवर नहीं कह सकते, क्योंकि राज्य के अपने अलग कार्य होते हैं, केंद्र के अपने अलग कार्य होते हैं। केंद्र अपने कार्य को देखता है और राज्य अपने कार्य को देखता है। राज्य को किसी तरीके की मदद चाहिए होती है तो वो केंद्र के साथ, केंद्र से उस प्रकार की जो है वो मदद की डिमांड जो है वो करता है। किसी भी प्रकार की जो मदद चाहिए होती है। जो केंद्र है वो बहुत बड़े बड़े नेशनल के मामले को देखती है और राज्य है एक राज्य के स्टेट के लेवल पर उन काम को देखता है। दोनों के बीच में, केंद्र राज्य के बीच में मधुर संबंध रहे तो यही बहुत ही अच्छी बात है और यही मधुर इन दोनों के बीच में अच्छे संबंध ही होने चाहिए, जिससे कि हमारा जो राज्य है, कि जो देश है वो अच्छे से, भारत जो है वो अच्छे से रहे, जिसमें इक्वालिटी और यूनिटी जो है वो बनी रहे।